नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका PharmaHuts में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं fexofenadine hydrochloride tablets के बारे में। दोस्तों, fexofenadine hydrochloride tablets Allegra के नाम से मार्केट में बहुत ज़्यादा फेमस है, तो आप ये भी समझ सकते हैं कि हम लोग बात करने वाले हैं allegra tablets के बारे में डिटेल में। इसके यूजेस क्या होते हैं, ये टैबलेट्स होती क्या है, इसकी डोज क्या होती है, कुछ साइड इफेक्ट, कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस और इसकी और कौन सी ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है, हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, fexofenadine एक्चुअली अकेले बहुत कम यूज की जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि नहीं इसे यूज करते, इसे यूज करते हैं, लेकिन इसे मॉन्टेलुकास्ट के साथ में इसका कॉम्बिनेशन दिया जाता है जो कि बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे fexofenadine के बारे में। आ, तो चलिए देखते हैं ये होता क्या है। दोस्तों, allegra tablet या fexofenadine एक प्रकार की Antihistamine drug होती है। ये क्लासीफाई की जाती है as a second generation antihistamine medicine, जो कि हमारे बॉडी के अंदर में जो हिस्टामिन के रिसेप्टर्स होते हैं उनको ब्लॉक करती है, या सर्टेन केमिकल्स जो कि हिस्टामिन होता है जो कि एलर्जी काज करता है उसको ब्लॉक करने का काम करती है, आप ये समझ सकते हैं। दोस्तों, ये सेकेंड जनरेशन medicine होती है और क्योंकि सेकेंड जनरेशन Antihistamine होने की वजह से ये हमारे bloodbrain barrier को पास नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से ये कम sedation काज करती है। जबकि अगर हम फर्स्ट जनरेशन एंटीहिस्टामिन्स की बात करें तो वो ज़्यादा sedation काज करती है, और क्योंकि ज़्यादा sedation काज करती है तो अब वो क्या होगा कि ड्राउजीनेस उत्पन्न करती है, और इसी वजह से ज़्यादा उसको अक्सर क्या किया जाता है कि रात में सोते टाइम पे लिया जाता है। पर अगर allegra tablets की बात करें तो आप इसमें देख सकते हैं कि नॉन ड्राउजी लिखा होता है, यानी कि आप इसे ले सकते हैं और ये ड्राउजीनेस काज नहीं करती है और काम भी अच्छा करती है। दोस्तों, अगर हम बात करें कि allegra के अलावा fexofenadine hydrochloride tablets और किन किन ब्रांड से मार्केट में आती है, तो ये एली allegra के नाम से आती है, ALLEGIX के नाम से आती है, ALLERFAST के नाम से आती है एंड BIOFEN के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। इसके अलावा भी बहुत सारी इसकी ब्रांड मार्केट में होंगी, आपको जो भी आसानी से मिलती है, आपके एरिया में जो भी मिलती है आप उसे ले सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके यूजेस के बारे में कि allegra tablet की यूज कहाँ कहाँ पर हम लोग करते हैं। दोस्तों, fexofenadine या allegra tablet एक्चुअली देखा गया है कि ये एलर्जी की टैबलेट है और एलर्जी की वजह से अगर आपको बहुत ज़्यादा स्नीजिंग हो रही है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं, आपकी नाक से पानी आ रहा है या किसी भी प्रकार की एलर्जिक कंडीशन है, वहाँ पर हम लोग allegra यूज कर सकते हैं। इसका यूज हम लोग करते हैं एलर्जिक राइनाइटिस में। एलर्जिक राइनाइटिस एक प्रकार की एलर्जिक कंडीशंस होती हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आपकी नाक से पानी आता है, यानी रनी नोज हो जाती है, आपको ऐसे एलर्जी महसूस हो सकती है, जैसे आईज रेड हो सकती हैं, स्किन पर थोड़े बहुत फफोले या रेड ब्लिस्टर्स दिख सकते हैं। तो ये सब इसके सिम्टम्स होते हैं, तो वहाँ पर हम लोग fexofenadine यूज करते हैं। किसी भी प्रकार की एलर्जिक स्किन कंडीशन में भी हम लोग Allerga tablets का यूज कर सकते हैं। तो इसका यूज़ हम लोग खास करके एलर्जी के लिए करते हैं।
नेक्स्ट अगर हम बात करें इसके कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस की कि किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए जब आप ये टैबलेट लेने जा रहे हैं, तो सबसे पहली चीज़ तो अगर आपको इससे हाइपर सेंसिटिविटी है तो आप इसे यूज़ ना करें, यानी कि अगर आपको इससे खुद fexofenadine से एलर्जी है तो आप इसको यूज़ ना करें। एंड अगर प्रेगनेंसी है तो कुछ प्रिकॉशंस के साथ में इसे यूज करा जा सकता है, पर बिना डॉक्टर की सलाह के यूज ना करें। एंड ये ब्रेस्ट फीडिंग में रिकमेंडेड नहीं होती है, यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स को ये नहीं दी जाती है। एंड एल्डरली पर्सन में इसे दे सकते हैं। इसके अलावा इसका कोई और विशेष कोई स्पेशल प्रिकॉशंस नहीं है, हर प्रकार की लोग इसको ले सकते हैं। दोस्तों अगर Allerga tablets के हम लोग साइड इफेक्ट की बात करें कि लंबे समय तक लेने पर आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो सबसे पहली चीज़ तो आपको हेडेक हो सकती है अगर आप लंबे समय तक इसे लेते हैं। नोजिया एंड वोमिटिंग की शिकायत देखने को मिलती है, थकान लग सकती है, यानी कि आपको फटीग हो सकता है, एंड आपको डिजीनेस महसूस हो सकती है। डिजीनेस यानी कि आपको ऐसा चक्कर से आ सकते हैं, एंड आपको ड्राउजीनेस हो सकता है, यानी आपको sedation काज हो सकता है, यानी ड्राउजीनेस का मतलब होता है कि आपको ऐसे सोने, ऐसे नींद आने की समस्या हो सकती है, थोड़ी बहुत, पर बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि drowsiness is not a major side effect of the allergy, ठीक है, क्योंकि ये एक प्रकार की सेकेंड जनरेशन Antihistamine है। तो लेकिन हाँ, कभी-कभी जब आप बहुत ज़्यादा मात्रा में इसको लेते हैं तो ड्राउजीनेस तो काज करेगी ही, क्योंकि Antihistamine है तो करेगी। एंड uh, अब अगर बात करें इसके कुछ इंट्रैक्शंस की, किसके किसके साथ में इंट्रैक्शन करती है, तो ये एंटासिड, एरिथ्रोमाइसिन और कीटोकोनाजोल के साथ में इंट्रैक्शन दिखाती है। इन सारी medicine के साथ में इसको प्रिकॉशंस के साथ में लेते हैं या फिर नहीं लेते हैं। लास्ट में हम लोग बात कर लेते हैं Allerga tablets के डोज के बारे में कि इसकी डोज क्या लेनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ तो एलर्जिक राइनाइटिस में अगर हम बात करें तो 120 mg की टैबलेट दी जाती है, जो कि आपको दिन में एक बार लेनी है, यानी आपको ओडी लेनी होती है। वहीं एलर्जिक कंडीशंस में, एलर्जिक स्किन कंडीशंस में इसको 180 mg की टैबलेट दी जाती है, ये भी आपको दिन में एक बार लेनी होती है, यानी ओडी लेनी होती है। तो किसी भी कंडीशन में ये जो fexofenadine होती है वो दिन में एक ही बार दी जाती है और ख़ास करके ये आपको रात को सोते टाइम दी जाती है कि आप जब सोने लगें तब आप इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात किया allegra के बारे में या फिर fexofenadine tablets के बारे में। वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में। हमें इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।